सूरज उगता है तो प्रकाश होता है, जब सूरज अस्त होता है तो अंधकार होता है। जब अंधकार होता है, अंधकार के बाद भी छुपा एक प्रकाश होता है और प्रकाश के पीछे छुपा एक अंधकार होता है। उसी प्रकार जीवन में सुख और दुख का लगा रहना निरंतर चिरस्थायी है। यह आता और जाता रहता है। जीवन में सुख का आना और दुख का जाना लगातार और निरंतर रहता है। ये कभी अधिक और कभी कम होते रहते हैं, परंतु सुख और दुख मनुष्य बराबर भोगता रहता है, चाहे कोई छोटा इंसान हो या बड़ा इंसान हो। हर व्यक्ति के पास कोई न कोई समस्या अवश्य होती है। यहाँ तक कि देवी देवताओं को भी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, तो मनुष्य किस खेत की मूली है। इसलिए हर व्यक्ति को अपने कठिन समय में धैर्य नहीं खोना चाहिए, अपने विवेक से धीरज रखना चाहिए और अपनी युक्तियों से, अपने विवेक से आगे बढ़ना चाहिए। जल्दी न सही तो धीरे धीरे ही आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए। कभी भी निराश होकर, हताश बैठकर कार्य को छोड़ देना नहीं चाहिए, पर समय के आने पर हर निराशा दूर होती है। इसलिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। भले कुछ समय के लिए आप कार्य को स्थगित कर दें, पर आप अपने विचारों को कभी स्थगित न करें। आप नए नए विचार धारण करने की क्षमता रखते हैं, नए नए रास्ते खोजने की क्षमता रखते हैं और नए नए कार्य करने की क्षमता रखते हैं। आपके अंदर अनेक शक्तियों का भंडार होता है। आप जितना गंभीरता से सोचेंगे, आपके अंदर उतने ही विचार प्रकट होते जाएँगे। उसी तरह शरीर मजबूत होता जाएगा, इरादे मजबूत होते जाएँगे और धीरे धीरे सफलता मिलती चली जाएगी। एक बार में ही सफलता मिल जाए तो बहुत अच्छी बात होती है। अगर बार बार प्रयास करने पर सफलता मिल जाए तो कोई बुरी बात नहीं होती। इसलिए हिम्मत हार कर बैठ जाना अच्छी बात नहीं होती। बार बार परिश्रम करना और बार बार प्रयास करते रहना मनुष्य के मेहनत और लगन की निशानी होती है। कभी न कभी तो सफलता मिलती अवश्य ही। जिस प्रकार चातक स्वाति नक्षत्र का पानी पीने के लिए लगातार रटता रहता है और एक दिन ऐसा आता है जब स्वाति नक्षत्र बरसता है और उसकी बूंद पीकर वह शांत हो जाता है। उसी प्रकार मनुष्य को भी अपना आचरण नहीं बदलना चाहिए, अपने नित्य कर्म प्रतिदिन करते रहना चाहिए, अपने दुर्व्यसनों को त्यागने का प्रयास करना चाहिए। कितना ही बुरी आदत में व्यक्ति क्यों न फंसा हुआ हो, वह उसे बिल्कुल छोड़ न पा रहा हो, लेकिन उसके बारे में चिंतित रहना, प्रयास करते रहना अच्छा रहता है, क्योंकि कभी न कभी कोई न कोई रास्ता अवश्य सूझ जाएगा। धीरे न धीरे वो समस्या समाप्त अवश्य हो जाएगी। यदि समस्या समाप्त नहीं होगी तो वह स्थिर तो अवश्य ही बनी रहेगी, परंतु उसके और अधिक बढ़ने का जो चांस होता है वो नहीं रहेगा। कोई भी कितनी बड़ी बुरी आदत हो, उस बुरी आदत को बढ़ाते रहने से अच्छा है उसको दूर करते रहना, उसके बारे में सोचते रहना, प्रयास करते रहना। जितना अधिक आप प्रयास करेंगे उतनी ही बुरी आदतें समाप्त होंगी और जितनी अच्छे कर्म आप करते रहेंगे उतनी आपके अंदर अच्छाइयाँ आ जाती रहेंगी और आप अंदर से मजबूत व शक्तिशाली व दिमाग से आप दृढ़ होते जाएंगे। इसलिए हमेशा निरंतर अपने अंदर प्रयास करते रहना चाहिए किसी भी कार्य को करने के लिए, चाहे वो अच्छा कार्य हो या बुरा कार्य हो, जिसे आप दूर करना चाहते हैं, समाप्त करना चाहते हैं या पूरा करना चाहते हैं, उसके लिए हमेशा निरंतर लगन से कार्य करते रहना चाहिए। आज न सही, कल न सही, वर्षों न सही, लेकिन अपना प्रयास कभी छोड़ना नहीं चाहिए। यदि प्रयास ही छूट गया तो मनुष्य मृत प्राय हो जाता है, क्योंकि उसके जीवन जीने की शक्ति समाप्त हो जाती है। इसलिए सफलता प्राप्त हो न हो, अपने प्रयासों को कभी नहीं त्यागना चाहिए। प्रयास करते रहना ही मनुष्य के जीवन की निशानी है, क्योंकि जीवन संघर्षमय है। ये संघर्ष हमेशा चलता रहता है, मृत्यु पर्यंत भी संघर्ष चलता रहता है। तो जीवन धारण करने पर संघर्ष न रहेगा ऐसा संभव नहीं है। हर किसी को संघर्ष करना ही पड़ता है, चाहे सफल व्यक्ति हो या असफल व्यक्ति हो। सफल व्यक्ति भी हमेशा संघर्षरत रहता है, वह भी समस्याओं से परे नहीं है, वह भी समस्याओं से अछूता नहीं रहता है। चाहे कितना भी बड़ा विद्वान व्यक्ति क्यों न हो, उसके पास भी समस्याएं होती हैं। चाहे कितना ही कमज़ोर व्यक्ति मंदबुद्धि क्यों न हो, उसके पास भी समस्याएं रहती हैं। एक तरह से देखा जाए, हर व्यक्ति समस्याओं से अवश्य ही ओतप्रोत रहता है। किसी के पास छोटी समस्याएं, किसी के पास बड़ी समस्याएं। इसलिए कभी भी किसी को निराश नहीं होना चाहिए, समस्याओं को लेकर मुंह नहीं मोड़ना चाहिए, बल्कि समस्याओं को दूर करने के लिए हमेशा प्रयासरत रहना चाहिए। यही मानव धर्म है, यही मानव जीवन का सार है। इसी में हमेशा तन मन से लगे रहना चाहिए, क्योंकि सफलता मिलना और असफलता मिलना हमारे कर्म पर निर्भर करता है। हम जितना अधिक प्रयास करेंगे उतना ही अधिक हमें सफलता मिलेगी, क्योंकि ईश्वर उसी की मदद करता है जो अपनी मदद करना जानता है, जो अपने कार्यों को करने के लिए हमेशा प्रयास करता रहता है, हर पल हर क्षण उसके बारे में चिंतित रहता है, तो एक न एक दिन वो कार्य अवश्य हो जाता है। चाहे किसी रूप में वह कार्य पूरा हो, उसके मन की इच्छा अवश्य पूरी होती है। जब प्रयास ही नहीं करेंगे, कार्य की शुरुआत ही नहीं करेंगे, उससे मुख मोड़ लेंगे तो सफलता का मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए हमेशा प्रयास करते रहना चाहिए। सफलता कभी न कभी तो अवश्य मिलेगी। यदि हम प्रयास करना छोड़ देंगे या अपनी समस्याओं से लड़ना छोड़ देंगे तो जो हमारी इच्छाएँ हैं वो समाप्त हो जाएँगी। उस कार्य को पूरा करने में हमारा मन नहीं लगेगा। जितना अधिक संघर्ष करेंगे उतना ही अधिक हमारा मन लग, लगा रहेगा और एक न एक दिन हम अवश्य सफल हो जाएँगे। इसलिए प्रयास और लगन और दृढ़ निश्चय बनाकर हमेशा अपने जीवन को बिताना चाहिए। एक न एक दिन सफलता मिल जाएगी, ऐसा निश्चय बनाकर रखना चाहिए। कभी न कभी तो व्यक्ति को सफलता मिलती है। यदि नहीं भी मिलती है तो सफलता तो मन का जो भ्रम होता है, जो मन की जो पीड़ा होती है वो समाप्त हो जाती है, क्योंकि जब व्यक्ति प्रयास नहीं करता है तब उसके मन में कहीं न कहीं ग्लानि बनी रहती है और जब प्रयास करके असफल हो जाता है तो उसे संतोष अवश्य होता है कि मैंने प्रयास किया, हम असफल हो गए। यदि वो सफल हो जाता है तो उसे और अधिक खुशी प्राप्त होती है। यदि नहीं भी खुशी प्राप्त होती है तो उसके मन को शांति अवश्य प्राप्त होती है। इसलिए अपनी तरफ से कोई भी गलती नहीं करना चाहिए। यदि आप अपनी द्वारा गलतियाँ करते जाएंगे तो हमेशा आप गलतियों के दोहराने का आपका शरीर आदी हो जाएगा, आपका मन, आपके विचार वैसे ही बनते चले जाएंगे। जितना ही आप अधिक परिश्रम करेंगे, मेहनत करेंगे, उतना ही अधिक आपके अंदर विचार अच्छे और मेहनत करने वाले विचार उत्पन्न होते जाएंगे। इसलिए हमेशा आप अच्छे विचार लाएं और कड़ी मेहनत करना और अच्छे मार्ग पर चलने का हमेशा निश्चय लेते रहें। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।